हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथ्स का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो पार्ट टू होता है, यानी कि ज्योमेट्री सब्जेक्ट का। आज हमारा जो चैप्टर चल रहा है फ्रेंड्स, जिसका नाम है चैप्टर नंबर सिक्स सर्कल, जो कि हमने प्रीवियस वीक में ही शुरुआत की थी इसकी। आज हमारा इसका लेक्चर नंबर फोर हम लोग देखने वाले हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो आप ध्यान से देखिएगा ये वीडियो को, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे प्रैक्टिस सेट की जो कि आपको बहुत ही इजीली समझ में आ जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रैक्टिस सेट है, इसको हम लोग सॉल्व कराएंगे। तो वो प्रैक्टिस सेट नंबर का नाम है दोस्तों, हम लोग हेडिंग डाल देते हैं सबसे पहले। आज जो हम लोग पढ़ने वाले हैं वो है प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट टू, ठीक है। तो प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट टू है, आज हमें देखना है दोस्तों, जो कि बहुत इजी है। और इसके पहले आपको याद भी होगा तो हमने बहुत सारी चीजें आपको कराए थे, प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स पॉइंट वन भी कंप्लीट कराए थे, तो आप जरूर से देख लेना हमारे प्रीवियस वीडियो। आज के इस वीडियो की बात करेंगे, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो इस प्रकार दिया हुआ है। ये एक सर्कल है जिसका रेडियस हमें टेन सेंटीमीटर दिया है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, वो पर्टिकुलर चीज का डायग्राम ड्रॉ कर लेता हूं, क्योंकि क्या होता है ना, हमें क्वेश्चन को पढ़ के डायग्राम को ड्रॉ करना नहीं आता है, क्योंकि आपको एग्जाम में डायग्राम्स नहीं दिए रहेंगे, सीधा सीधा क्वेश्चन दिया रहेगा। आपको वो क्वेश्चन को समझना है एंड वो क्वेश्चन किस प्रकार का हो सकता है वो समझ के उसको ड्रॉ करना है। और एक बार आपने डायग्राम को ड्रॉ कर लिया, भले ही आपने रफ डायग्राम ड्रॉ किया, डायग्राम के मार्क्स मिलते तो नहीं है, लेकिन आपने ड्रॉ किया होगा तो एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट होता है एग्जामिनर के नजर में। लेकिन आप क्रिएट कर लोगे डायग्राम खुद से रफ वाला, तो आपको एक आइडिया मिलता है कि हाँ इसमें करना क्या है। तो हम लोग भी सेम वही करेंगे, क्वेश्चन पढ़ के हम एक डायग्राम को प्लॉट करेंगे। क्या बोला है, एक सर्कल है जिसका रेडियस दिया हुआ है टेन सेंटीमीटर और उसमें बोला है there are two chords of length sixteen centimetre, यानी कि दो कॉर्ड ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूं, एक सर्कल को ड्रॉ कर लेता हूं, ठीक है। Let's suppose I am drawing a circle here, ठीक है। एक सर्कल मैंने ड्रॉ कर लिया, इसका एक सेंटर पॉइंट है ओ, ठीक है। चलो ओ ड्रॉ कर लेते हैं, अब उसको लिखूंगा मैं ओ। लेकिन यहां पे क्या बोला है कि इसमें दो कॉर्ड है, तो एक कॉर्ड में ड्रॉ कर लेता हूं सिंपल सा यहां पे, और एक कॉर्ड ड्रॉ कर लेता हूं इस प्रकार से, ठीक है। और एक कॉर्ड का नाम अपने हिसाब से दे सकते हो, क्योंकि एग्जाम, अ, क्वेश्चंस में आपके, अ, कुछ दिया नहीं है, डायग्राम वगैरह का नेमिंग दिया नहीं, तो आपको जो मर्जी लगे आप नाम दे सकते हो। तो मैं इसका नाम लिख लेता हूं पी क्यू एंड इसका नाम रख लेता हूं आर एस, ठीक है। मैंने पी क्यू और आर एस इसका नाम रख लिया, ठीक है। अब यहां पे क्या बोला है कि ये जो सेंटर पॉइंट होगा, सेंटर पॉइंट सेंटर पॉइंट से कनेक्टेड होंगे, तो सेंटर पॉइंट से कैसे कनेक्ट होता है, कॉर्ड परपेंडिकुलर होता है। तो सबसे पहले ये तो आपका सीधा सीधा परपेंडिकुलर हो गया, सीधा लाइन कर दो परपेंडिकुलर बन जाएगा ये, और इससे परपेंडिकुलर यानी कि ये वाला ऐसा होगा, ठीक है ना, ऐसे परपेंडिकुलर होगा, क्योंकि we know that chord और जो सेंटर का लाइन आता है यानी कि रेडियस वाला लाइन आता है उसको परपेंडिकुलर होता है। तो हमने ड्रॉ कर लिया, ये भी क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। अब यहाँ पे रेडियस ड्रॉ कर सकते हैं, तो ये जो आर है, ये आर को ये सेंटर से कनेक्ट करता हूं तो ये बन जाएगा रेडियस पहला वाला, ठीक है। एंड वैसे ये वाले पॉइंट को इससे भी कनेक्ट कर दूंगा तो ये दूसरा रेडियस बन गया। अब यहाँ पे लेंथ वगैरह क्या दिया है वो हम लोग डालेंगे इसके अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले बोला है कि रेडियस जो है सर्कल का वो टेन सेंटीमीटर है, तो रेडियस हमने क्या ड्रॉ किया है, ये ओ पॉइंट है आपका, ठीक है ना। तो आर से लेके ओ तक का जो डिस्टेंस है, इसको भी रेड से लिख लेता हूं ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो, ठीक है ना। ये ओ पॉइंट है यानी कि आपका सेंटर ऑफ द सर्कल, ठीक है। चलो लिख दिया।
ओके, अब ये आर से लेके ओ तक का जो पॉइंट है यानी कि वो रेडियस है, तो कितना दिया हुआ है 10 सेंटीमीटर, तो मैं 10 लिख देता हूँ, ठीक है। छोटा लिख रहा हूँ, यहाँ पे भी लिख के अलग से दिखाऊंगा, चिंता नहीं करना। क्वेश्चन नंबर 1 चल रहा है हमारा, ठीक है, प्रैक्टिस सेट 6.2 का क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। तो ये 10 सेंटीमीटर है, ये भी रेडियस है तो ये भी होगा 10 सेंटीमीटर। पी से लेके ओ तक का डिस्टेंस, ये पूरा का पूरा पीक्यू और ये पूरा का पूरा आरएस, ये दोनों कॉर्ड का हमें मेजरमेंट दिया है और बोला है ऐसा कि ये दोनों कॉर्ड जो है इसका लेंथ सेम है, यानी कि कॉन्ग्रुएंट कॉर्ड है, सेम कॉर्ड है, कॉन्ग्रुएंट जो टॉपिक है हमारा कॉन्ग्रुएंट वाला वही चल रहा है ना। तो हमारा ये दोनों की दोनों जो कॉर्ड है इसका मेजरमेंट हमें दिया है 16 सेंटीमीटर। तो मैंने एक का ही लिखा है, दूसरा आप समझ जाना दोस्तों, यहाँ पे मैं लिख दूंगा, ठीक है ना, यहाँ पे मैं लिख के दिखा दूंगा तो आपको समझ में आएगा। तो कॉर्ड का डिस्टेंस 16 सेंटीमीटर है, ये आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे दो और पॉइंट है तो इसका भी नेमिंग कर देते हैं हम लोग। कौन से दो पॉइंट आएंगे देखो यहाँ पे, ठीक है, ये जो पॉइंट दिख रहा है आपको पी और क्यू, तो ये परपेंडिकुलर आ रहा है, यानी कि ये जो पॉइंट है इसका भी एक कुछ नाम देना पड़ेगा। तो ये जो पी क्यू वाला नाम है इसको मैं कुछ नाम देके देखता हूँ यू, ठीक है ना, इसका नाम मैंने यू दे दिया और इसका पॉइंट आपकी मर्जी, आप जो देना चाहो दे सकते हो दोस्तों। तो इसका नाम मैं रख देता हूँ टी, ठीक है, ये वाले पॉइंट का नाम रख दिया टी। तो ये हमारा डायग्राम कंप्लीट हो गया जो हमें पूछा था एग्जाम में, यानी कि जो आपके प्रैक्टिस सेट के पहले क्वेश्चन में पूछा था। अब हमारे पास क्या क्या गिवन है वो हम लोग लिख सकते हैं। क्या दिया हुआ है इन this circle, ये सर्कल के अंदर क्या क्या दिया हुआ है हम देख सकते हैं। इन this circle क्या दिया हुआ है, सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पे दो कॉर्ड दिया है, वो दो कॉर्ड के नाम क्या है यहाँ पे, एक है आर एस, दूसरा है पी क्यू। तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे R S and P Q is chord. यहाँ पे क्या दिया है कि वो दोनों कॉर्ड है और R S is equal to P Q, यानी कि ये दोनों का जो मेजरमेंट है वो सेम है, ऐसा बोल के रखा है उन्होंने। और कितना सेम है, 16 सेंटीमीटर। तो आर एस का भी और ये पी क्यू का भी, दोनों का दोनों का मेजरमेंट क्या है, 16 सेंटीमीटर लिख दिया मैंने, 16 सेंटीमीटर, यानी कि R S and P Q is equal to 16 centimetre, ये हमें को पता चल गया। साथ ही में यहाँ पे रेडियस भी दिया हुआ है, तो यहाँ पे हमने रेडियस किसको माना है, रेडियस इज इक्वल टू, यहाँ पे रेडियस हमने माना है ओ से लेके आर, यानी कि radius is equal to O R है एक हमारा, एंड दूसरा है ओपी। ओ आर और ओपी दोनों का मेजरमेंट कितना है दोस्तों, 10 सेंटीमीटर, तो लिख दिया यहाँ पे दोनों का मेजरमेंट 10 सेंटीमीटर है। तो O R and OP is equal to 10 centimetre. और यहाँ पे एक और चीज नजर आ रहा है सर्कल से, ये ओटी जो है ये आर एस से परपेंडिकुलर है और ये ओ यू जो है वो पी क्यू से परपेंडिकुलर है, तो उसको भी लिख लेते हैं कि OT is perpendicular to R S, OT जो है वो आर एस से परपेंडिकुलर है और यहाँ पे एंड ओ यू जो है, ओ यू, ओ यू जो है वो परपेंडिकुलर है किससे, पी क्यू से। ये आपको यहाँ पे ऐसा ये पूरा यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन दिया है। फाइंड क्या करने बोला है क्वेश्चन में, फाइंड क्या करने बोला है, देखो अभी मैं आपको क्वेश्चन ही समझा रहा हूं अभी तक, ठीक है ना। फाइंड ये करने बोला है कि आपको बोला है what will be the distance of this chord from the centre of the circle, यानी कि ये सेंटर दिख रहा है आपको, सेंटर ऑफ द सर्कल से कॉर्ड तक का जो डिस्टेंस है वो कितना होगा, यानी ओ से लेके ये कॉर्ड तक का डिस्टेंस, यानी कि ओ यू का डिस्टेंस और यहां से ओ टी का डिस्टेंस, तो ओ टी एंड ओ यू का ही मेजरमेंट आपको निकालना है। तो यहां पे इन शॉर्ट फाइंड क्या करना है आपको, O T and O U is equal to question mark, यानी कि यही चीज आपको क्या करना है दोस्तों, कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट करोगे यहां पे मैं वो आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग क्या करोगे, सबसे पहले जो मैं जैसे जैसे पढ़ाते जाऊंगा आप लोग उसके हिसाब से नोट डाउन भी करते जाना, और उसके आगे मुझे रफ करने की भी जरूरत पड़ेगी, तो जो पार्ट मैंने लिखा रहेगा वो रफ भी करूंगा आगे जाके, तो वो समझ लेना दोस्तों, ठीक है दोस्तों, क्योंकि बोर्ड छोटा है, हर चीज यहाँ पे प्रॉपर नहीं आता है, लेकिन मैं आपको पूरी कोशिश कर रहा हूं समझाने की। तो सबसे पहली बात, हम लोग यहाँ पे आप देखोगे तो एक फॉर्मूला हमने पता है जो कि हमने बहुत पहले डिस्कस किया हुआ है। क्या फॉर्मूला पता है कि ये जो पी से लेके यू तक का डिस्टेंस है ये क्या हो जाएगा, P U is equal to half of U किसका आधा है, पी क्यू का, ये हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है पहले, प्रैक्टिस सेट जब 6.1 चालू स्टार्ट किया था हमने, उसमें ये सब चीज देखा था कि कॉर्ड में जो आधा डिस्टेंस होता है वो वन बाई टू होता है पूरे का, यानी P U is equal to one by two of P Q. P Q का मुझे वैल्यू पता है कितना है, पी क्यू का वैल्यू 16 है, तो पी यू का वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगा। तो पी यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, P U is equal to one by two of sixteen, that will be equal to eight. तो पी यू कितना मिल गया, एट मिल गया, एट सेंटीमीटर। अब यहां पे जब आप नोटिस करोगे तो पीयू तो मुझे पता चल गया एट है, ये पीयू एट है, ये पीओ टेन है, ये ओयू निकालना है अलग से, तो मैं निकाल सकता हूं क्या? अब आप ध्यान से देखोगे तो ये ट्रायंगल को कंसिडर करो, खाली कौन सा ट्रायंगल बोल रहा हूं, ओ पी यू या फिर ओ यू पी, खाली ये ट्रायंगल को कंसिडर आप जब करोगे दोस्तों तो आपको समझ में आएगा। तो देखो मैं यहां पे कराने की कोशिश कर रहा हूं, मैं कंसिडर करता हूं इन ट्रायंगल ओ यू पी, यहां पे जो मेरा एंगल यू है वो 90 डिग्री दिया हुआ है, करेक्ट है, परपेंडिकुलर है, यानी कि कितना है 90 डिग्री है। तो ओ यू पी में हमने कंसीडर किया तो एंगल यू कितना है 90 डिग्री है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, बाय पाइथा थियरम, पाइथागोरस थियरम लगा सकते हैं। तो बाय पाइथागोरस थियरम, ठीक है, आप ध्यान से देखना, कंफ्यूज मत होना दोस्तों। पाइथागोरस थ्योरम यहां पे लगा रहा हूं, तो पाइथागोरस थ्योरम कैसे लगता है, 90 के अपोजिट वाला साइड हाइपोटेनस होता है, यानी कि OP square will be equal to P U square plus O U square, तो P U square plus O U square, correct, समझ में आ रहा है। अब जो वैल्यू मुझे पता है वो डाल देता हूं, तो ओपी का वैल्यू मुझे पता है, देखो ओपी का वैल्यू कितना है टेन है, यहां पे भी लिख रखा है मैंने, ओपी का वैल्यू जो है वो टेन है, ठीक है। तो ओपी के जगह पे लिखूंगा टेन का square is equal to PU का वैल्यू पता है क्या, देखो पीयू, ये पीयू का वैल्यू अभी अभी निकाला देखो एट सेंटीमीटर, तो पीयू के जगह पे भी एट स्क्वायर लिख सकता हूं प्लस ओयू स्क्वायर, यानी ओयू तो मुझे निकालना ही है ना, तो ओयू का स्क्वायर तो वैसे का वैसे ही रहेगा, करेक्ट है। और सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पे, ये हो जाएगा हंड्रेड और ये एट स्क्वायर सिक्सटी फोर हो जाएगा, और इधर लेके आऊंगा तो माइनस हो जाएगा, यानी कि हंड्रेड माइनस सिक्सटी फोर, इधर अकेला बच जाएगा ओ यू स्क्वायर. इसको सीधा कर लेते हैं तो O U square will be equal to हो जाएगा thirty six, therefore O U हो जाएगा under root of thirty six, therefore O U is equal to six centimetre. तो आपको ओ यू का आंसर मिल गया। कितना आ रहा है ओ यू का जो वैल्यू आ रहा है, देखो दोस्तों ये जो ओ यू था, ये ओ यू यानी कि वही तो हमें पूछा था, find the distance of chord from the centre of the circle, तो सेंटर ओ है तो ओ से लेके यू तक का डिस्टेंस हमें पूछा था, तो ओ यू का वैल्यू मुझे निकाल दिया सिक्स सेंटीमीटर, तो एक वैल्यू मिल गया। लेकिन ओ यू के साथ साथ मुझे क्या निकालना था, ओटी भी निकालना था। तो ओ यू के साथ जब मुझे ओटी निकालना रहेगा तो मैं एक चीज मुझे पता है दोस्तों, एक, एक फॉर्मूला होता है, यानी कि एक प्रॉपर्टी होती है क्या, कि कोई भी सर्कल में अगर दोनों कॉर्ड बोला है कि वो कॉन्ग्रुएंट है, अगर ऐसा बोल के रखा है दोनों कॉर्ड कॉन्ग्रुएंट है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि जो भी उसका सेंटर डिस्टेंस होगा ना, सेंटर डिस्टेंस OU का जो था वो OT के बराबर होगा, क्योंकि हमारा एक, एक प्रॉपर्टी ये है कि कॉन्ग्रुएंट कॉर्ड जो होते हैं ना सर्कल के, वो इक्वी डिस्टेंस पे होते हैं from the centre of the circle. तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, देयरफॉर यहाँ पे OT will be equal to OU। क्यों होगा, रीजन क्या है, क्योंकि कॉन्ग्रुएंट कॉर्ड जो होता है, यहाँ पे रीजन भी लिख रहा हूं मैं, रीजन लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉन्ग्रुएंट कॉर्ड आर इक्वी डिस्टेंस, यानी कि सेम डिस्टेंस पे होते हैं। कैसे, equidistance distance from the centre of circle, from centre of circle. यहां पे मैंने छोटा सा लिखा है, आपको मैं रीड करके दिखा दूंगा अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो। क्या लिखा है मैंने कि जो भी मेरा, मैंने क्या बोला, ओटी जो होगा, यानी कि ये जो ओटी दिख रहा है आपको, ये वाला सेंटर से टी तक का डिस्टेंस ओटी और ये ओयू, तो ओटी और ये जो ओयू ये दोनों सेम होंगे। क्यों सेम होंगे, क्योंकि एक प्रॉपर्टी होती है सर्कल में, जब दो कॉर्ड दिए होते हैं, ठीक है, जब दो कॉर्ड दिए होते हैं और दोनों कॉर्ड बोला है कि कॉन्ग्रुएंट है, तो उसका जो सेंटर से लेकर डिस्टेंस रहता है ना दोनों कॉर्ड का, वो सेम होता है। तो यही रीजन मैंने लिखा हुआ है कि कॉन्ग्रुएंट कॉर्ड आर इक्वी डिस्टेंस, यानी कि सेम डिस्टेंस पे होते हैं सेंटर ऑफ द सर्कल से, यानी कि ओटी ओयू के बराबर होगा। तो ओटी ओयू के बराबर होगा, ओयू का मुझे मालूम पड़ गया सिक्स है क्योंकि हमने निकाला हुआ है ऑलरेडी, तो ओयू का जब सिक्स है तो ओटी का भी कितना आ जाएगा, therefore OT will also be six centimetre. तो हमें ओटी का भी वैल्यू मिल गया। और यही दो दोनों चीज तो हमें कैलकुलेट करना था कि find the distance of the centre of the circle from the chord. तो ओटी भी निकाल लिया जो कि आया सिक्स सेंटीमीटर, ओयू भी निकाल लिया जो कि आया सिक्स सेंटीमीटर। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये पहला जो एग्जांपल था प्रैक्टिस सेट नंबर 6.2 का पहला एग्जांपल, ये मैंने आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की, समझाने की कोशिश की एंड बहुत ही अच्छे से आपको ये चीज समझ भी गया होगा, क्लियर हो गया होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये था पहला एग्जाम्पल। अब चलते हैं एक और एग्जाम्पल करवा देता हूं, फिर हम लोग का आज का लेक्चर को स्टॉप करूंगा। ठीक है, तो फटाफट से सबसे पहले इसको मैं रफ कर लेता हूं। उम्मीद करता हूं आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा या फिर इसको नोटबुक नोटबुक में आप नोट डाउन भी कर सकते हो बहुत ही ईजिली। ठीक है ना, अब चलते हैं हमारे सेकंड एग्जाम्पल की तरफ। ठीक है, ये हो गया हमारा पहला एग्जाम्पल। ऐसे ही थोड़ा सा मिलता जुलता एग्जाम्पल है, लेकिन थोड़ा सा इसका उल्टा है, थोड़ा सा चेंज है इसके अंदर, तो वो किस प्रकार करना है ये मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा ये example question number two, example number two की मैं बात कर रहा हूं। ठीक है, ये हो गया हमारा बोर्ड भी रफ। अब हेडिंग डाल लेते हैं हमारा एग्जाम्पल नंबर टू, किस प्रकार सॉल्व करना है ये मैं आपको बताऊंगा, तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हेडिंग डाल लेते हैं एग्जाम्पल नंबर टू। ठीक है, क्वेश्चन किस प्रकार है, अगेन यहां पे बोला है कि एक सर्कल है जिसका रेडियस 13 सेंटीमीटर बोला है, इसमें भी दो इक्वल कॉर्ड है जिस जो सेंटर से लेके 5 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे यहां पे बोला हुआ है, और हमें पूछा है find the length of the chord. But ये तो हमें समझ में आ गया चलो क्वेश्चन क्या है, लेकिन वो क्वेश्चन के हिसाब से सबसे पहले हम डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं, क्योंकि डायग्राम अगर पता होता है कितना सिंपल हो जाता है सॉल्व करना। अभी अभी हमने देख लिया पहले एग्जाम्पल में कितना हेल्प किया हमें डायग्राम। तो डायग्राम ड्रॉ कर लेते हैं सबसे पहले। ठीक है, एक डायग्राम ड्रॉ करता हूं। एक सर्कल है हमारा, जैसे मैंने आपको ड्रॉ करके बताया था, एक सर्कल है, इसमें एक सेंटर पॉइंट होगा ऑब्वियसली। ठीक है, एक सेंटर पॉइंट होगा। अब यहाँ पे अगेन बोला है कि दो कॉर्ड बोला है, ठीक है ना, तो दो कॉर्ड है, एक सीधा कॉर्ड बना देता हूं ऐसा और एक थोड़ा सा टेढ़ा कॉर्ड बना देता हूं ऐसा। ठीक है, प्रॉपर्टी वैसे ही है हमारी। तो ये ए नाम ले लेता हूं, ये बी नाम लेता हूं, ये सी नाम ले लेता हूं, ये डी नाम ले लेता हूं, तो एबीसीडी नाम हो गया मेरा। ठीक है, अब यहां पे बोल के रखा है दोनों कॉर्ड है, दोनों कॉर्ड में एक चीज बोला है कि जो रेडियस है वो भी दिया हुआ है यहाँ पे, तो रेडियस ड्रॉ करेंगे सबसे पहले। तो लेकिन सबसे पहले मैं इसका परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूं, तो यहां से इसका परपेंडिकुलर इस प्रकार आएगा और इसका परपेंडिकुलर इस प्रकार आएगा सीधा। ये हो गया इसका परपेंडिकुलर, ये हो गया इसका परपेंडिकुलर। नाम दे सकते हो आपका जो भी आपने लिया हुआ है नाम दे सकते हो आप। तो मैंने ले लिया ए बी सी डी, इसका नाम रख देता हूं ई, इसका नाम मैं रख देता हूं एफ, ठीक है, ये पॉइंट का, ये जो मिड पॉइंट है इसका नाम मैंने ई और एफ रख दिया। अब ये जो रेडियस है कनेक्ट कर देते हैं यहां से, इधर से ये, इधर से ये वाला पॉइंट दिख रहा है, तो ये हो गया रेडियस। अब यहां पे करना क्या है, इसका नाम मैं ओ रख देता हूं, सेंटर का पॉइंट है, सेम हो गया, ऑलमोस्ट डायग्राम हमारा कंप्लीट हो गया। अब जो मेजरमेंट दिया है वो मैं लिख देता हूं। तो यहां पे क्लियरली बोल के रखा है कि रेडियस जो है इसका 13 सेंटीमीटर है, यानी कि ओ से लेके सी मेरा एक रेडियस है तो इसका 13 आ गया, ओ से लेके ए ये भी रेडियस है, ये भी 13 आ गया, तो ये हो गया। एंड गिवन में हम लोग क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या लिखता हूं यहां पे मैं कि इन this circle, ये सर्कल के अंदर, इन this circle यहां पे क्या है, यहां पे हमने मान लिया कि जो ए बी है एंड सी डी जो है एक कॉर्ड है, हमने मान लिया कि ए बी और सी डी कॉर्ड है, ये हमने मान लिया जो कि दिया हुआ है। अगेन यहां पे रेडियस भी हमने मान लेते हैं कि रेडियस जो है, रेडियस इज इक्वल टू क्या है, रेडियस ओ से लेके सी तक का एक रेडियस है, ठीक है, और दूसरा रेडियस है ओ से लेके ए तक का, तो ओ सी ओ ए जो कि है 13 सेंटीमीटर का, ये मैंने मान लिया जो कि दिया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है ना, ये दो चीज हो गया। अब यहां पे क्या दिया हुआ है, और एक चीज हमें क्लियरली बोल के रखा है क्वेश्चन में कि सेंटर ऑफ द सर्कल से लेके कॉर्ड तक का डिस्टेंस जो है वो दिया हुआ है इस बार क्वेश्चन में, जो कि है 5 सेंटीमीटर, आप पढ़ लेना, ठीक है। तो ये 5 सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो ओ से लेके ई तक का डिस्टेंस और अगेन ओ से लेके एफ तक का डिस्टेंस, यानी कि 5-5 सेंटीमीटर दोनों के ही दिए हुए हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं यहां पे कि ओ ई, ओ ई जो है इक्वल है किससे, ओ एफ से। ओ ई जो है ओ एफ से इक्वल है क्योंकि इसका सेंटीमीटर कितना दिया है, 5 सेंटीमीटर ये दिया हुआ है। तो ये हमारा गिवन जितना भी है, हमने जो भी चीज हमें जानकारी दी हुई है क्वेश्चन में ये हमने ले लिया। अब पूछा क्या है ये तो, ये भी तो लिखना जरूरी है क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि क्या पूछा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा है find the length of the chord, यानी कि इस बार आपको कॉर्ड जो है इसके लेंथ निकालना है, यानी कि ए बी का और सी डी का, जो दो की दोनों बराबर होंगे तो ए बी का और दूसरा क्या है सी डी का, यानी कि दोनों के कॉर्ड का आपको लेंथ निकालना है, मेजरमेंट निकालना है, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो कैसे करेंगे फाइंड आउट, बहुत सिंपल है, यहां पे आप ध्यान से देखोगे। सबसे पहली बात आपके नजर में आएगा ये चीज, क्या चीज, कि एक ट्रायंगल आपको नजर आ रहा होगा ओ ए एफ, ठीक है, इसमें आपको ओ ए का वैल्यू पता है लेकिन ए एफ का वैल्यू पता है क्या, ए एफ का वैल्यू नहीं पता है। तो अगर ए एफ का वैल्यू नहीं पता है तो हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं। यस, कैसे फाइंड आउट करेंगे, सबसे पहले मैं वो ट्रायंगल को कंसिडर कर लेता हूं। तो let suppose I am considering this triangle, in triangle, क्या नाम है ट्रायंगल का, O F A, in triangle O F A, यहां पे आप देखोगे कि एंगल एफ जो है वो 90 डिग्री है, तो angle F is equal to 90 degree. यहां पे हम लोग को बोल के रखा है कि in triangle O F A F जो है वो 90 डिग्री है, तो अगर 90 डिग्री होता है तो हम लोग पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हैं। तो बाय पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है ना, बाय पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, Pythagoras theorem side opposite to 90 degree, side opposite to 90 degree यानी कि OA वाला साइड, तो ये OA square is equal to बाकी के दो साइड का प्लस कर दो, A F square plus F O square, A F square plus O F square, correct है, यही है हमारा। अब ओ ए का वैल्यू पता है क्या मुझे, देखो 13 दिया हुआ है, तो ओ ए का वैल्यू 13 है, तो 13 square is equal to A F square, A F दिया हुआ है क्या, नहीं, ये तो मुझे निकालना है ना, मुझे पता ही नहीं है ए एफ का, तो ए एफ के जगह पे मैं ए एफ ही रखूंगा, ए एफ स्क्वायर।
प्लस ओ एफ दिया है क्या, देखो ओ एफ दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर, यानी कि 5 का स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब ये 5 का स्क्वायर को इधर लेके आऊंगा तो ये 13 का स्क्वायर क्या हो जाएगा 169, ये 5 का स्क्वायर 25 बन के ये साइड आ जाएगा तो माइनस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, is equal to A F square जो है अकेला यहाँ पे बच गया। सीधा कर लेते हैं यहाँ पे, तो ए एफ स्क्वायर जो है is equal to one sixty nine में से 25 के कितना बचेगा 144 बचा, यानी कि आप देखोगे A F square is equal to कितना आ रहा है 144 आ रहा है, तो ए एफ का वैल्यू कितना आ जाएगा, therefore A F will be equal to under root of 144, जो कि हो जाएगा आपका ए एफ का वैल्यू, ए एफ का वैल्यू कितना आ जाएगा 12 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो आपने निकाल लिया ए एफ का जो वैल्यू आ रहा है वो 12 सेंटीमीटर आ रहा है, लेकिन आपको ए एफ निकालना था क्या दोस्तों, सवाल ये उठता है, आप देखो अगर ध्यान से, आपको निकालना क्या है, ए बी और सी डी निकालना है। ए एफ का क्या लेना देना यहाँ पे, क्यों निकाला राहुल सर ने, तो यहाँ पे मैंने इसलिए निकाला दोस्तों क्योंकि आप देखोगे तो ए एफ का अगर आपको वैल्यू पता चल गया तो उसको आप डबल कर दोगे तो ए बी का पता चल जाएगा ना, क्योंकि ए एफ क्या होता है आधा ही होता है ना, ये ए बी का निकाल लूंगा तो ए बी निकाल लूंगा तो सी डी भी निकल जाएगा, करेक्ट है। तो कैसे निकालोगे, यहां पे देखो ध्यान से, जैसे मैंने बोला कि एक फॉर्मूला में मुझे पता है कि ए एफ जो होता है, ए एफ जो होता है वो वन बाई टू होता है ए बी का, ये अभी अभी हमने देखा था, बहुत बार देखा है कि ए एफ जो होता है वो आधा होता है पूरे का, यानी कि one by two of A B होता है। तो ए एफ मुझे पता चल गया जो कि है 12 सेंटीमीटर, तो twelve is equal to one by two of A B, तो आपका ए बी निकल जाएगा, ये 2 उधर चले जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, therefore A B is equal to two multiply by twelve, जो कि आपका आ रहा है A B is equal to 24 centimetre. तो आपने ए बी निकाल लिया, यानी कि पहला जो लेंथ था कॉर्ड का, ए से लेके बी तक का जो कॉर्ड था उसका लेंथ आपने निकाल लिया जो कि आ रहा है 24 सेंटीमीटर। और एक चीज आपको पता है दोस्तों कि जब आपका एक वैल्यू मिल जाएगा, ए बी जब 24 सेंटीमीटर मिल जाएगा तो आप दूसरा भी निकाल सकते हो, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, ए बी जो होगा वो सी डी के बराबर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि in a circle if the centre distance to the chord is same, यानी कि यहां से ई तक का डिस्टेंस 5 है, यहां से एफ तक का डिस्टेंस 5 है, तो दोनों के दोनों कॉर्ड क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट होंगे। तो हम लोग क्या बोल सकते हैं कि A B is equal to C D हो जाएगा। देयरफॉर ए बी अगर 24 है, देयरफॉर आपका सी डी जो होगा वो भी कितना हो जाएगा, 24 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इसी प्रकार आपने दोनों ही दोनों कॉर्ड का जो मेजरमेंट था, जो लेंथ था, वो आपने निकाल लिया। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये बहुत ही बेहतरीन एग्जांपल, थोड़ा सा टफ है बोल सकता हूं, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करोगे तो ऐसे टाइप के एग्जांपल्स आप इजीली सॉल्व कर पाओगे, इतनी मेरी गारंटी है। बस आपको डायग्राम बन जाएगा एक बार, क्योंकि देखो क्या होता है ना, हम लोग डायग्राम नहीं बनाते हैं तो कंफ्यूजन होता है, अरे यार क्या आएगा कैसे आएगा। तो एक बार डायग्राम बना लो दोस्तों, मेरा सजेशन है आप लोग के लिए कि जहां पे डायग्राम नहीं भी है वहां पे भी एक रफ डायग्राम बनाने की कोशिश करो, और एक बार डायग्राम आप बना लोगे तो आपको ऑटोमेटिकली समझ में आएगा कि मुझे करना क्या है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो सीडी आपने निकाल लिया 24 सेंटीमीटर, एंड यही था दोस्तों इसका सॉल्यूशन, प्रैक्टिस सेट नंबर 6.2 का question number 2। And remaining example, एक ही एग्जांपल बचा हुआ है, ये मैं आप लोग को होमवर्क दे रहा हूं दोस्तों, ताकि थोड़ा आप प्रैक्टिस कर सको। तो third example is your homework for today. आप फटाफट से होमवर्क कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए। एंड ये एग्जांपल्स आपको कैसा लगा है दोस्तों आज का lecture video, प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा दोस्तों। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, थोड़ा भी यूजफुल लगा है ये एग्जांपल्स आपको, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.